So hey guys, I am Aryan Editz, welcome back to my YouTube channel. So guys कैसे हो सारे, I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे। सो रिसेंटली मैंने ये वाले फोटो को अपने INSTAGRAM पर पोस्ट किया था गाइस, और काफ़ी लोगों ने इस पर अच्छा रिस्पांस दिया और इसके रील्स पर एक लाख व्यूज़ होने वाला है। सो काफ़ी लोगों ने मुझको डीएम किया था और काफ़ी लोगों ने कमेंट में बोला था कि भाई इसका ट्यूटोरियल आप लेकर आओ। सो मैं फाइनली इसका ट्यूटोरियल आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि मैंने इसको कैसे एडिटिंग किया था। सो अभी तक आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, क्योंकि मैं इस चैनल पर अब रेगुलर वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। और आपने अभी तक मुझे INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किए हो तो फॉलो जरूर करना और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना गाइस, तभी आपको सारा कुछ समझ में आएगा कि इसको कैसे एडिट करना है और मैंने इसमें कौन सा टेक्स्ट यूज किया है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाकर उस टेक्स्ट को डाउनलोड कर लेना और then आप अपने कोई भी एप्लीकेशन में उसको इंस्टॉल करके then आप यूज़ कर सकते हो उसको। सो गाइस मैंने अपने फ़ोटो को लाइटरूम एप्लीकेशन में ओपन कर लिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो है मेरा ये कलर ग्रेडिंग का है और ये विदाउट कलर ग्रेडिंग है। इसको हम आज इसमें कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं। सो गाइस जो आप इस फोटो में टेक्स्ट को देख रहे हो, इस टेक्स्ट का नाम है बिग डील, जिसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप जाकर डाउनलोड कर लेना। Then आप किसी भी एप्लीकेशन में इसको इंस्टॉल करके आप उसमें इस टेक्स्ट को यूज कर सकते हो। एक चीज़ और है कि अगर आप कलर ग्रेडिंग से पहले इस टेक्स्ट को अपने फ़ोटो के अंदर ऐड करते हो तो ये टेक्स्ट आपका दिखेगा नहीं, क्योंकि हम लोग बैकग्राउंड में वाइट यूज करने वाले हैं, बैकग्राउंड में हम लोग एक्सपोजर को ज़्यादा करने वाले हैं, जिसके वजह से ये टेक्स्ट दिखेगा नहीं। सो इसको दिखने के लिए हम लोग लास्ट कलर ग्रेडिंग करने के बाद फाइनल जब कलर ग्रेडिंग हो जाएगा उसके बाद इस टेक्स्ट को आप किसी भी एप्लीकेशन में ले जाकर ऐड कर लेना। Then उसका ओपेसिटी आप 40 कर देना, 40 कर दोगे तो वो परफेक्ट हो जाएगा। सो चलते हैं अब हम लोग कलर ग्रेडिंग करना स्टार्ट करते हैं। सो ये हमारा यहाँ पर फोटो रहा और मैंने इसमें टेक्स्ट ऐड कर दिया है, जो कि आप लोगों को नहीं करना इस टेक्स्ट को ऐड। आप फाइनल कलर, कलर ग्रेडिंग करने के बाद इस टेक्स्ट को ऐड करना। सो मैं यहाँ पर अब कलर ग्रेडिंग करना स्टार्ट करता हूँ। So light adjustment tool, contrast को माइनस तरफ, हाईलाइट को माइनस तरफ और शैडो को प्लस तरफ, then white and black को माइनस तरफ कर देना है। Then colour tool, vibrance को बढ़ा लेना है। Then colour mixer tool, red का सेचुरेशन माइनस तरफ, ह्यू प्लस तरफ, then luminance को भी प्लस तरफ। Then orange tone, ह्यू को माइनस तरफ करना है, सेचुरेशन को भी माइनस तरफ करना है और लुमिनेंस को बढ़ा लेना है। Then yellow tone, ह्यू को प्लस हंड्रेड, सेचुरेशन को माइनस डाउन कर देना है, लुमिनेंस को नहीं छेड़ना है। Then green tone, ह्यू को प्लस तरफ, सेचुरेशन को माइनस तरफ और लुमिनेंस को नहीं छेड़ना है। Then cyan tone, ह्यू को प्लस तरफ, सेचुरेशन को माइनस तरफ और इसके लुमिनेंस को नहीं छेड़ना है। Then purple, luminance को बढ़ा लेना है। सो हमारे यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा सेचुरेट लग रहा ग्रीन का, ग्रास का कलर, सो इसको हम लोग और थोड़ा सा डाउन करेंगे। So green tone, then saturation को डाउन करना है और इसके ह्यू को प्लस कर लेना है हंड्रेड। Then yellow tone और इसके सेचुरेशन को और डाउन कर देना है कुछ यहाँ तक, perfect. Then colour grading tool, highlight, then yellow को ओपन करना है, सेचुरेशन को बढ़ाना है, ह्यू को करना है आपको कुछ यहाँ तक। Then shadow, saturation करना है ट्वेंटी और ह्यू को करना है टू हंड्रेड का round, perfect. Then mid tone, saturation को प्लस तरफ और ह्यू को करना है कुछ यहाँ तक। Then यहाँ से कर देना है डन। Then वापस लाइट एडजस्टमेंट टूल, कर्व, कर्व में यहाँ पे थ्री डॉट क्रिएट करना है, कर्व में यहाँ पर थ्री डॉट क्रिएट करना है कुछ ऐसे। सो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके देख लेना, मैं इसको डायरेक्टली कर दे रहा हूँ। देन आप यहाँ पर देख सकते हो। सो आप इसको वीडियो को पॉज करके देख लेना। देन यहाँ से डन करना है और चलना है ऐसे इफेक्ट टूल पर, टेक्सचर को बढ़ाना है प्लस तरफ, क्लियरिटी एंड डीहेज को भी बढ़ा लेना है कुछ। देन यहाँ से डिटेल टूल, शार्पनिंग को करना है कुछ इतना, मास्किंग को बढ़ा लेना है। सो आप देख सकते हो मास्किंग, देन नॉइज रिडक्शन और कलर नॉइज रिडक्शन परफेक्ट हो गया। आप देख सकते हो before and after. So selective tool पे जाना है, प्लस वाला आइकन पे जाना है और सिलेक्ट सब्जेक्ट, देन यहाँ से इन्वर्ट करना है और इधर राइट साइड में पर्सन पर टैप करना है और लेना है यहाँ से सब्सट्रैक्ट फ्रॉम मास्क। देन यहाँ से लेना है लीनियर ग्रेडियंट और हम लोगों को लीनियर ग्रेडियंट वहाँ तक चलाना है जहाँ तक हम लोगों को ज़रूरत है। लाइक हम लोगों को ज़रूरत है यहाँ तक, सो यहीं तक रहने देते हैं और ऊपर का भाग हम लोग एक्सपोजर को बढ़ाएंगे। सो हम लोग एक्सपोजर बढ़ाते हैं कुछ इतना, देन कॉन्ट्रास्ट को बढ़ाते हैं, हाईलाइट को डाउन कर देते हैं और शैडो को भी डाउन कर देते हैं। वाइट्स को बढ़ा लेंगे और इसको ब्लैक्स को बढ़ा बढ़ा लेंगे थोड़ा सा फॉग क्रिएट करने के लिए, आप देख सकते हो। देन चलाना है ऐसे कलर टूल पे और इसके टेम्परेचर को प्लस तरफ करना है और इसके टिंट को माइनस तरफ कर देना है। देन सेचुरेशन को कर देना है डाउन। देन यहाँ से कलर वाला लेकर और थोड़ा सा हम लोग कलर वाला कुछ इतना कर देंगे, परफेक्ट है। देन यहाँ से चलना है इफेक्ट टूल पे, टेक्सचर को डाउन करना है कुछ इतना, क्लैरिटी को भी डाउन करना है और डीहेज को भी डाउन करना है, देख सकते हो आप। देन वापस चलना है प्लस वाला आइकन पे और एक और लेना है लीनियर ग्रेडियंट, जहाँ पर हम लोगों ने चलाया था जस्ट उसके नीचे ही चलाना है और चलना है लाइट एडजस्टमेंट टूल पर और इसके एक्सपोजर को बढ़ा लेना है कुछ यहाँ तक। इसको थोड़ा सा और ऊपर हम लोग कर लेते हैं और थोड़ा सा इसके ब्लैक को हम लोग डाउन करके यहाँ तक कर लेते हैं और इसके शैडो को भी थोड़ा सा डाउन कर देते हैं। कलर वाला टूल पे चलना है और थोड़ा सा इसके कलर को प्लस तरफ कर देना है। देन आप देख सकते हो before and after, before and after. So मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हो क्वालिटी। और गाइस वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में।